नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि दल बदल विरोधी कानून, क्या आज की डेट में इस दल बदल विरोधी कानून का कोई महत्व रह गया है या नहीं रह गया है। मैंने ऐसी बात क्यों बोली? क्योंकि अभी हमने जो Maharashtra के अंदर सत्ता परिवर्तन को देखा है, Maharashtra के अंदर हमने जो पॉलिटिकल क्राइसिस देखा है, वहां पर सवाल उठते हैं इस दल बदल विरोधी कानून पर। क्योंकि जैसे हालात हमने Maharashtra के अंदर देखे हैं तो हमें कहीं ना कहीं ये महसूस हो रहा है कि दल बदल विरोधी कानून के अंदर बहुत ज्यादा अमेंडमेंट की जरूरत है, इसको सही ढंग से लागू करने की जरूरत है, इसमें बहुत सारी कमियां हैं उनको दूर करने की जरूरत है। क्या सबसे पहले तो हम यही सीखेंगे कि दल बदल विरोधी कानून ये होता क्या है, इसको इंट्रोड्यूस क्यों किया गया था। सबसे बड़ी चीजें तो ये हम बेसिक जानेंगे, हम स्टार्टिंग में जानेंगे कि दल बदल विरोधी कानून की जरूरत क्यों पड़ी देश को। तो Anti Defection Law, इसको हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। क्लियर? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इवन इस वीडियो की क्या, जितनी भी वीडियो आपको करंट अफेयर से रिलेटेड इस चैनल के ऊपर प्रोवाइड कराई जा रही है, सारी की सारी वीडियो उसकी पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम के चैनल पर प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, 1985 में संविधान में दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। दसवीं अनुसूची को एक तरीके से दल बदल विरोधी कानून के तौर पे भी जाना जाता है। क्यों जोड़ा गया था? रीजन ये था कि उस वक्त 1985 से पहले 1960s का टाइम, यानी कि 1960 के टाइम में बहुत ज्यादा इंस्टेबिलिटी थी गवर्नमेंट के अंदर, स्थिरता नहीं थी सरकार के अंदर। अब स्थिरता, स्थिरता नहीं थी तो इसको कहीं ना कहीं एक चिंता बहुत बड़ी बन गई थी जो उस वक्त के जो पॉलिटिशियन थे। तो इस चीज से निपटाने के लिए 1985 में दल बदल विरोधी कानून को इंट्रोड्यूस किया गया था। अब Maharashtra के अंदर जो राजनीतिक संकट हमारे सामने आया, या इससे पहले जो मध्य प्रदेश के अंदर हमने संकट जो देखा था, तो कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि दल बदल विरोधी कानून आज की डेट में इसका कोई रेलेवेंस नहीं रह गया है, इररेलेवेंट हो गया है, योग्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी जैसे हमने पॉलिटिकल क्राइसिस देखा, अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो दल बदल विरोधी कानून है इसका मतलब क्या होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम वही सीखेंगे, फिर हम जानेंगे कि इसका रेलेवेंस क्यों नहीं रहा है। तो दल बदल विरोधी कानून का क्या मतलब है, इसकी डेफिनेशन क्या है। इसका मतलब यह है कि कोई एक व्यक्ति जो किसी एक राजनीतिक दल को छोड़कर किसी दूसरी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है, चाहे वो सांसद हो चाहे वो विधायक हो, उसको पनिशमेंट देने के लिए दल बदल विरोधी कानून को इंट्रोड्यूस किया गया था। इसको ऐसे समझाता हूं, कोई एक व्यक्ति है, ये उम्मीदवार है, इसकी अच्छी खासी पहुंच है अपने एरिया के अंदर। अब एक ए पार्टी आती है इसके पास, वो कहती है भाई मैं तुझे अपनी टिकट देती हूँ और तू मेरी टिकट के ऊपर लड़ और फिर यहां पर इन जनता का तू भलाई करना चाहता तो भलाई करे यहां पर। तो ये ए पार्टी ने बोला। फिर ए पार्टी ने जब इसको टिकट दी, इसकी जनता इसको प्यार करती थी, भाई ये जीत के आ गया हमारे सामने। अब यहां पर इसको ए पार्टी ने कोई ज्यादा पावर नहीं दी या फिर कहीं मंत्री पद में इसको शामिल नहीं किया या फिर कहूं कि इसको कोई ज्यादा बेनिफिट नहीं हुआ इस ए पार्टी में आने पर। वहीं एक बी पार्टी थी, बी पार्टी ने कहा कि भाई तुम हमारे पास आ जाओ, अगर तुम हमारे पास आओगे तो हम आपको मंत्री पद में शामिल दे, मंत्री पद दे देंगे, मंत्रिपरिषद में शामिल कर लेंगे, इवन आपको अच्छी खासी या कहेंगे रकम दी जाएगी, जैसा आज के डेट में हॉर्स ट्रेडिंग जिसको कहा जाता है वो दी जाएगी। तो यहां पर इस इंसान को लालच आ जाता है, लालच आने के कारण ये अपनी इस ए पार्टी को छोड़कर इस बी पार्टी में शामिल हो जाता है। अब इसी को रोकने के लिए या फिर कहीं इसी चीज को दल बदल कहा जाता है और इसी चीज को रोकने के लिए दल बदल कानून जो है वो लेकर आए थे हमारे सामने। 1985 में बावनवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके माध्यम से दसवीं अनुसूची को हमारे संविधान में जोड़ा गया था और इसी दसवीं अनुसूची को कहा जाता है दल बदल विरोधी कानून। लगातार बढ़ रही थी 1960 के अंदर भारत के अंदर राजनीतिक अस्थिरता, उसको स्थिरता में लाने के लिए दल बदल विरोधी कानून आया। अब यहां पर यह किसी अन्य राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता के प्रावधानों को निर्धारित करता है। उन्नीस सौ सतासठ यानी 1967 में आम चुनावों के बाद निर्वाचित सदस्यों द्वारा दल बदलने की कई राज्यों में सरकारें गिरने की खबर आई, जिसके कारण इस अधिनियम को लाया गया था। हालांकि सांसद और विधायक वो एक समूह, अगर वो अकेले नहीं जा सकते, अगर वो एक समूह अगर बनाकर जाएं, यानी कि एक इकट्ठा कुछ लोगों को अपने साथ लेकर जाते हैं एक पार्टी से दूसरी पार्टी के अंदर, तो वो जा सकते हैं। उस तौर पर, उस कंडीशन पर उनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। डिस्क्वालीफाई इन द सेंस कि अगर कोई आज की डेट में कोई व्यक्ति ए पार्टी से चुना हुआ है, वो बी पार्टी में जाता है, तो यहां पर जो चुना हुआ जो व्यक्ति है उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, अगर एक की बात कर रहा हूं। लेकिन 1985 में कहा गया कि आप एक नहीं, आप एक बटे तीन सदस्य को ले जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल उस पार्टी में 30 सदस्य थे, उस 3 सदस्य का एक बटे तीन, अ, सदस्य यानी कि 10 सदस्य जा सकते हैं, इनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। अब इनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा तो जो अपोजिशन होती थी या दूसरी पार्टी होती थी, कोई ना, जहां एक खरीद रहे थे उनको लगा कि अब 10 खरीद लेते हैं या एक बटे तीन सदस्यों को हम खरीद लेते हैं, तो ये चीजें रुकी नहीं। तो यहां पर 2003 के अंदर नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट भी होता है, जिसके अंदर ये जो एक बटे तीन का जो क्राइटेरिया है इसको बढ़ाकर दो बटे तीन कर दिया जाता है कि भैया अब 30 सदस्य थे उसके अंदर अब समझ लो 20 सदस्यों को खरीदना पड़ेगा या फिर इनको बहलाना फुसलाना पड़ेगा। तो ये थोड़ा बड़ा नंबर हो गया था, कहीं ना कहीं लग रहा था कि इससे स्टेबिलिटी आएगी और आ भी गई थी। लेकिन जैसे हमारे सामने जो हालात आ रहे हैं उससे पता चल रहा है कि स्टेबिलिटी नहीं हो रही है। आज भी हमारे सामने दल बदल विरोधी कानून कोई भी उसका यूज सही ढंग से नहीं हो पा रहा है।
तो कानून के तहत अयोग्य घोषित हो जो भी सदस्य होते हैं तो वो दोबारा से वैसे चुनाव लड़ सकते हैं किसी दूसरी पार्टी से टिकट लेकर। और दल बदल के आधार पर जो भी क्वेश्चन रिलेटेड होता है किसी को डिस्क्वालीफाई करने का, उसका निर्णय कौन लेता है? उसका निर्णय लेता है लोकसभा के अंदर हो गया हमारे सामने स्पीकर हो गया, जो राज्यसभा राज्य के अंदर जो विधानसभा है वहां पर जो चेयरमैन है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, वो उस डिस्क्वालिफिकेशन क्वेश्चन को एड्रेस करता है। पहले क्या होता था कि भाई जो आर्बि उसके पास आर्बिट्री पावर होती थी, यानी कि मनमानी पावर होती थी जो सभापति हैं या अध्यक्ष हैं उनके पास। लेकिन अभी आज की डेट में न्यायिक समीक्षा, न्यायिक समीक्षा ये कि फॉर एग्जाम्पल इन 10 व्यक्तियों को, 10 जो एमएलए हैं इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, तो यहां पर 10 जो डिस्क्वालीफाई किए गए ये सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे, कहेंगे कि हमको जो प्रेसिडेंट, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, जो स्पीकर है, जो चेयरमैन है, उसने अपनी मर्जी से हमको डिस्क्वालीफाई कर दिया और ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट इसको जांचेगा, उसके पास न्यायिक समीक्षा यानी जुडिशियल रिव्यू उसका करेगा और उसको अगर सही मिलता है तो जो राष्ट्र, जो यहां पर जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, जो चेयरमैन है, जो स्पीकर है, उसके द्वारा जो दिया गया फैसला था उसको पलट दिया जाएगा। हालांकि कानून द्वारा कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है जिसके अंदर जो पीठासीन अधिकारी, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, उसके द्वारा जो दल बदल मामले पर कोई निर्णय दिया जाना चाहिए। सबसे बड़ा ड्रॉबैक यही है। क्लियर? अब यहां पर दल बदल के जो ग्राउंड्स हैं, यानी कि what are the grounds of defection, एक होता है कि कैसे आप हट सकते हो या फिर कैसे आप मतलब कि राजनीतिक दल से आपको हटाया जा सकता है, इन सब चीजों को एक बार देख लेते हैं। एक होता है वॉलेंट्री गिव अप, आप चाहते हो कि भैया मैं एक पार्टी में था, मैं उस पार्टी में नहीं रहना चाहता, तो आप अपनी इच्छा से उस पार्टी को छोड़ सकते हो, उसकी सदस्यता छोड़ सकते हो। एक है यहां पर निर्देशों का उल्लंघन। यदि कि कोई पार्टी है, जैसे फॉर एग्जांपल कांग्रेस में ले लेता हूं, अब कांग्रेस जो है वहां पर अपने सदस्यों को कहती है, कोई काम कहती है, और कोई व्यक्ति उम्मीदवार या एमएलए एमपी कांग्रेस से ही है, उसने वहां पर बात नहीं मानी अपनी ही पार्टी की, तो वहां पर उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। साथ ही साथ कोई जो उम्मीदवार है, जो एमएलए है, जो एमपी है, वहां पर उसको वोट के लिए आना था और वो वोट के लिए आया नहीं क्योंकि बहुत बड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट इशू था, तो उस आधार पे भी उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। हाँ, एक तरीके से अगर उसने पहले ही अपनी पार्टी को अपने बारे में या फिर कोई भी कंडीशन रही होगी उससे परमिशन लेकर वो छुट्टी पर आए, तब ऐसी चीजें नहीं होंगी। और अगर वो रहा है तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर उसको माफी नहीं मिली है तो वहां पर उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो निर्वाचित सदस्य हैं, यदि कोई स्वतंत्र रूप से निर्वाचित, यानी जो होता है ना कि इंडिपेंडेंट इलेक्टेड मेंबर है, निर्दलीय है, निर्दलीय जो है वो किसी दूसरी पार्टी के अंदर शामिल हो जाते हैं, तो वहां पर उस निर्दलीय को भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। और एक होता है हमारे सामने नॉमिनेटेड मेंबर, यदि कोई नॉमिनेटेड जो सदस्य है छह माह की समिति के बाद जो है वो किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाते हैं तो उनको भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है।
अब यहां पर दल बदल राजनीतिक व्यवस्था को कैसे प्रभावित करता है? सबसे बड़ा है जो डेमोक्रेसी का जो मजाक है, जो जनता का जो मजाक है, वो उड़ाया जा रहा है। अभी आपने जो देखा Maharashtra के अंदर लोगों ने चुना अपने लीडर्स को, अपनी पार्टी को, अपनी आइडियोलॉजी को, जो उनकी आइडियोलॉजी से जो मेल खाती है उसको जब चुना, तो वहां पर उस जो पार्टी को जिनके तो जो लोग हैं जिस पार्टी को वो चुनेंगे उस पार्टी में अब लोग अलग हो जाते हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि उनको दूसरी पार्टी में जाकर सीट मिल रही थी या फिर उनको वहां पर कोई मंत्री पद मिल रहा था या रुपए मिल रहे थे। तो यहां पर लोगों का एक अपमान है, जो जनादेश है उन्होंने बड़ी उम्मीदों के साथ उनको चुनकर भेजा है, ये उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। क्लियर? सरकार के सामान्य कार्यकलाप पर प्रभाव। देखिए 1960s के टाइम में मैं बताता हूं, एक काफी एक ये लाइन बहुत ज्यादा फेमस हुई थी, इसमें है आया राम गया राम। एक्चुअल में 1960s के टाइम में, 1967 के टाइम में क्या था, हरियाणा के अंदर पलवर से एक गयालाल, गयालाल नाम के, गयालाल नाम से एक व्यक्ति जो विधायक बनते हैं, जो विधायक बनने के बाद इन्होंने एक ही दिन के अंदर 3 बार पार्टी स्विच की। ये कांग्रेस में थे, कांग्रेस में जाने के बाद ये जनता दल में गए, जनता एक ही दिन की बात कर रहा हूं, जनता दल के बाद इनका फिर से मन बदला, ये कांग्रेस में आए, फिर ये वापस जनता दल में गए। तो यहां पर जब एक ही दिन के अंदर इन्होंने इतनी ज्यादा पार्टी चेंज की तो यहां से मुहावरा उठ गया। मुहावरा क्या, ये एक लाइन आ गई, आया राम गया राम करके। इस चीज को रोकने के लिए, क्योंकि इससे अस्थिरता आ रही थी, अस्थिरता आ रही थी, तो इसको रोकने के लिए 1985 में दल बदल विरोधी कानून को हमारे देश में इंट्रोड्यूस किया गया था। एक तरीके से यहां पर हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा मिल रहा है। हॉर्स ट्रेडिंग पहले तो घोड़ों का होता था, घोड़ों के ऊपर जुए लगाना, लेकिन हॉर्स ट्रेडिंग आज की डेट में एमपी और एमएलए के ऊपर जुए लगाने वाली बात आ गई। खिरोद, खरीद फरोख्त इसमें बहुत ज्यादा आ जाती है। जैसे Maharashtra का ही मैं एग्जांपल दूंगा, क्योंकि जैसे वो असम के अंदर जिस भी होटल के अंदर वो ठहरे हैं वो कितना महंगा होटल था, इतना ज्यादा पैसा कहां से आ रहा था। तो ये एक सोचने वाली बात आती है हमारे सामने। तो हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा मिलता है यहाँ पर। फिर आते हैं हमारे सामने इससे रिलेटेड क्या-क्या चुनौतियां हैं। एक पैराग्राफ नंबर 4 है दल बदल विरोधी कानून में, जो कहीं ना कहीं एग्जम्पशन देता है कि कुछ लोग जो हैं या फिर कुछ समूह जो है वो पार्टी को छोड़ सकते हैं, किस कंडीशन पे छोड़ सकते हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। पैराग्राफ 4 जो है वो ये बताता है कि अगर विलय तभी होगा, एक तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना विलय यानी मर्ज होगा, स्प्लिट नहीं होगी, ध्यान रखना। ये स्प्लिट के बारे में नहीं बोलता है कि अलग नहीं हो सकते, आप मर्ज हो सकते हो। तो विलय तभी हो सकता है जब कोई जो पार्टी है उसके दो तिहाई सदस्य जो हैं वो राजी हो, वो सहमत हो, तब होगा। और इसको एक तरीके से लीगल फिक्शन के तौर पे देखा जाता है। लीगल फिक्शन यानी कि कानूनी कल्पना। देखिए ध्यान रखिए, यहां पर दो तिहाई सदस्यों का विलय हो रहा है, ना कि पार्टी का विलय हो रहा है किसी दूसरी पार्टी के अंदर। मतलब कि जैसे शिवसेना है, शिवसेना के जो एमएलए हैं वो मिले हैं, या फिर कहेंगे कि कांग्रेस के जो एमएलए हैं वो अगर अपनी पार्टी को छोड़कर किसी दूसरी पार्टी में मिल रहे हैं, तो यहां पर यह नहीं समझा जाएगा कि कांग्रेस जो है वो दूसरी पार्टी में मिल गई, ऐसा नहीं है। क्लियर? और इससे रिलेटेड क्या चुनौतियां, एक तो यहां पर दल बदल विरोधी कानून जब इंट्रोड्यूस किया गया था, सबसे बड़ी इसके सामने जो चुनौती आ रही है वो ये है कि ये जो विधायक है, जो सांसद है, वो अपने पार्टी के निर्देशों पर आंख बंद करके पालन करना होता है। अगर पार्टी ने जो कह दिया वो अपना मत नहीं दे सकते, उनको अपना मत देने का ही अधिकार नहीं होता, वो अपनी राय नहीं रख सकते। उन्होंने अगर राय रख दी तो वही बात आ गई कि तुम पार्टी के विरुद्ध गए हो तो दल बदल विरोधी कानून के तहत तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। अब दल बदल विरोधी कानून के कारण जो निर्वाचित सदस्य जो हैं वो एक तरीके से राजनीतिक दल के प्रति जवाबदाही हो गए हैं, लेकिन जबकि होना किसके प्रति चाहिए था, उनको पार्लियामेंट के प्रति या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव के प्रति उनको जिम्मेदार होना चाहिए था, लेकिन वो रह क्या गए हैं राजनीतिक दल के प्रति कि भैया हमने गलत बोला, हमने गलत बोला तो हमारी राजनीतिक पार्टी गलत मान जाएगी। उनको कोई लेना देना नहीं कि पार्लियामेंट पे इस पे क्या असर पड़ेगा, संसद के ऊपर क्या पड़ेगा, जो राज्य विधानसभा है उसके ऊपर क्या असर पड़ेगा, उससे वहां पर कोई लेना देना नहीं। अब यहां पर जो अध्यक्ष है उसकी एक बहुत बड़ी हम कहेंगे कि कंट्रोवर्शियल रोल है जो स्पीकर है। अब स्पीकर के पास पावर इतनी है कि वो बिना सोचे समझे जिसको चाहे वो डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, लेकिन आज के हाल ही फिलहाल में अगर मैं बात करूं तो जुडिशियल रिव्यू ऐसे नहीं कर सकते हैं। अब कुछ मामलों में तो भाई, अब यहां पर यह सबसे बड़ा एक इंपॉर्टेंट इशू है, इसको ध्यान रखना कि कुछ मामलों में छह माह से तीन वर्षों तक का समय लग जाता है कि भाई कोई भी उसके ऊपर डिसीजन देना है। अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि कार्यकाल समाप्त होता है उसके बाद मामले का निपटारा हुआ, निपटारा हो रहा होता है और विभाजन का कोई मान्यता नहीं है। देखिए नाइन्टी फर्स्ट जो अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, अमेंडमेंट हुआ था 2003 में, वहां पर दल बदल विरोधी कानून में दल बदल विरोधी निर्णयों के लिए कुछ छूट दी गई थी। इसमें देखिए विभाजन को मान्यता नहीं दी गई थी कि आप विभाजन स्प्लिट नहीं हो सकते, बजाय आप विलय हो, विलय को मान्यता दी गई है, इसको ध्यान रखना। केवल एक साथ कई सदस्यों की दल बदल की अनुमति है। पहले होता था कि एक एक को नहीं ले जाना है, अब लेके जाना है तो भैया थोक के भाव लेके जाओ, दो बटे तीन सदस्यों को लेके जाओ, एक एक को नहीं देंगे हम। वो होता ना कि अरे एक एक किलो सब्जी लेगा तो बहुत महंगी पड़ेगी, या फिर हम इतनी सस्ती करेंगे नहीं। आप एक काम करिए, आप इकट्ठी सब्जी लीजिए, होलसेल मार्केट में ले ले लीजिए आप। तो यहाँ पर वो वाली बात आ गई है, इससे काफी ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। अब इसके अलावा सदन में बहस और चर्चा का प्रभाव, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू मैं कहूंगा इसको। देखिए अगर आज की डेट में कोई अपनी राय रखता भी है तो उसको पार्टी विरोधी समझा जाता है।
बजाय इसके कि वो असहमत भी तो हो सकते हैं। अब असहमत और दल बदल के बीच में बहुत कम अंतर या फिर कहेंगे अंतर रह ही नहीं गया है। कोई भी बात अगर पार्टी के विरुद्ध बोली तो उसको वहां पर क्या किया जाएगा भाई, सीधा ही सीधा उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो यहां पर कोई अपना निर्णय या फिर कहेंगे कि कोई अपना मत नहीं रख पा रहा है। अब दल बदल विरोधी कानून से काफी काफी लोगों ने सुझाव दिए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो चुनाव आयोग ने कहा कि एक आप अथॉरिटी का निर्माण करिए जिससे जो डिफेक्शन केस हैं उनका निपटारा हो सके। कईयों ने जो है तर्क दिए कि राष्ट्रपति और राज्यपाल को दल बदल याचिकाओं पर सुनवाई करनी चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि आप एक ट्रिब्यूनल की गठन कीजिए जिसके अंदर जो रिटायर्ड जज होंगे वो बैठेंगे, ताकि जो दल बदल विरोधी कानून के जो मामले हैं उनका तेजी से और निष्पक्ष उन पर फैसला सुनाया जा सके। और कुछ लोगों ने तो कहा, कुछ टिप्पणकारियों ने कहा कि भाई दल बदल विरोधी कानून है ये तो आज की डेट में फैल ही हो गया है, इसको हटा दो, विफल हो गया है ये। इससे पहले जो हमारे देश के जो पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी हुआ करते थे, उन्होंने कहा कि जो केवल ये जो दल बदल विरोधी कानून है वो केवल और केवल अविश्वास प्रस्ताव के मामले में और सरकारों को बचाने के लिए लागू होता है। दल बदल विरोधी कानून को और अधिक ढंग से हम कैसे प्रभावी कर सकते हैं, कैसे इसमें फेरबदल की जा सकती है। देखिए, इसको तर्कसंगत इसका यूज करना होगा। चुनाव आयोग की जो सलाह दी गई है, उन्होंने कहा है यहां पर कि आप जो पीठासीन अधिकारी यानी जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, जो स्पीकर है, जो चेयरमैन है, आप उसको इतनी ज्यादा पावर मत दीजिए कि वो ये निर्णय ले सके कि किसको डिस्क्वालीफाई करना है। आप ये पावर जो है वो राष्ट्रपति को दीजिए, राष्ट्रपति संसद सांसदों के मामले में यानी एमपी के मामले में, और जो गवर्नर है वो एमएलए के मामलों में वहां पर सुनवाई कर सके। ये चुनाव आयोग की सलाह दी गई थी। अयोग्यता से निपटाने के लिए स्वतंत्र प्राधिकरण। देखिए, होलोहान मामले के निर्णय में न्यायमूर्ति वर्मा ने कहा था कि अध्यक्ष का कार्यकाल सदन के मेजोरिटी के समर्थन पर निर्भर है। कि देखिए, आज की डेट में जो आप किसी भी पार्टी का स्पीकर आप देखते हैं लोकसभा के अंदर, विधानसभा के अंदर, तो आपको पता चलेगा कि जो मेजोरिटी में जो पावर होती है, जो मेजोरिटी में जो पार्टी होती है, जिसकी सत्ता होती है, उसी का स्पीकर होता है। तो वो स्पीकर जो मेजोरिटी के ऊपर डिपेंडेंट होता है। कल को अगर सरकार चली जाती है तो स्पीकर को भी जाना पड़ जाएगा। लेकिन ब्रिटेन में, जहां से हमने ये सारा सिस्टम लिया, ब्रिटेन में ऐसा नहीं है। अब यहां पर जब हो जाएगा तो वो एक तरीके से अपना जो न्यायिक प्राधिकरण की आवश्यकता को पूरा नहीं करता है, मतलब उसको डिपेंडेंट है, वो सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा है चीजों को, उसको कहीं ना कहीं डर भी रहता है इस चीज का कि भाई मैंने अगर विरोधी कानून विरोध में अगर कोई भी निर्णय दे दिया मुझे हटा दिया जाएगा। तो ये एक चीजें रहती हैं। साथ ही साथ उसके पास पावर बहुत ज्यादा है, इतनी ज्यादा पावर है कि वो किसी को भी डिस्क्वालीफाई कर सकता है। तो इस चीज को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस प्रकार दल बदल के निपटाने के लिए एक अलग से इंडिपेंडेंट एक अथॉरिटी की बहुत ज्यादा जरूरत है।
हमारे देश के अंदर 170 लॉ कमीशन की रिपोर्ट दी गई थी, उसमें कहा गया था कि जो अंतर्दल लोकतंत्र के महत्व को रेखांकित किया गया था। कोई राजनीतिक दल अपने कार्यकरण में आंतरिक रूप से तानाशाह, यानी कि वो इंटरनल तौर पे अगर वो डिक्टेटरशिप है, इंटरनली डिक्टेटर है, वो हुक्म चलाता है इंटरनली अपनी पार्टी के अंदर, तो बाहर से लोकतांत्रिक यानी डेमोक्रेसी कैसे लाएगा? फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक ए पार्टी है, उसके जो सदस्य हैं, मैं कहा यहाँ अगर ए पार्टी है, इसके अंदर कोई सदस्य है, तो यहां पर कोई एक इनके ऊपर अपना हुक्म चला रहा है, उनको कुछ करने नहीं दे रहा है, तो इस पार्टी के बाहर कहां पर भैया डेमोक्रेसी आपको नजर आएगी? फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप इनको बोलिए, बोलने दीजिए, इनकी राय को लीजिए, इनके सुझाव लीजिए, ताकि सब मिलकर डिसीजन ले सके। अब अगर अंदर ही डेमोक्रेसी होगी तो बाहर तभी तो डेमोक्रेसी दिखा पाओगे। सर्वोच्च न्यायालय का विश्लेषण, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि भविष्य में दल बदल विरोधी कानून का उपयोग का मार्गदर्शन करने हेतु सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दसवीं अनुसूची को कहा गया कि इसका पुनरीक्षण करने का एक उपयुक्त समय है और इस दिशा में जल्दी से जल्दी प्रयास किया जाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि आज आपको Anti Defection Law जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा, क्यों आज की डेट में इसको एक तरीके से इररिलेवेंस के तौर पे देखा जा रहा है। चलिए आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. Video पसंद आई है तो इसको बेशक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को एज वेल एज चैनल को अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के परिवारजनों के साथ। Thank you for watching this video.